नमक की कीमतों में 20% कमी हो जाने के कारण एक व्यक्ति सौ रुपये में चार किलोग्राम अधिक नमक खरीद सकता है, तो नमक की घटी हुई कीमत प्रति किलोग्राम ज्ञात करें। अब देखिए नमक की कीमतों में क्या हुई, 20% की कमी हुई है। तो यहाँ पे मैंने लिखा ओरिजिनल और यहाँ पे रिड्यूस, रिड्यूस मतलब घटी हुई, ठीक है। तो पहला यहाँ पे मैंने लिख दिया प्राइस और यहाँ पे लिखा है क्वांटिटी, ठीक है। अब प्राइस में क्या हुआ है, 20% की कमी, तो 20% का जो फ्रैक्शन रहेगा वो क्या रहेगा, ट्वेंटी बाई हंड्रेड यानी एक बटा पाँच, राइट, ठीक है। तो यानी ओरिजिनल जो प्राइस था 5 यूनिट था, तो एक की कमी रही है, ठीक है ना, यानी डिस्काउंट मान लीजिए। तो रिड्यूस प्राइस क्या हुआ, फाइव माइनस वन यानी फोर आ गया, ठीक है। तो ओरिजिनल प्राइस कितना था, पाँच, बीस प्रतिशत की कमी रही तो रिड्यूस प्राइस कितना आया, चार, ठीक है। क्वांटिटी देखिए प्राइस का रेशो पाँच रेशो चार है, तो क्वांटिटी का क्या होता है, उल्टा होता है इसका, तो इसका उल्टा क्या रहेगा, चार रेशो पाँच, ठीक है। अब स्टेटमेंट को पढ़िए कि एक व्यक्ति सौ रुपये में चार किलोग्राम अधिक नमक खरीद सकता है। क्वांटिटी देखिए शुरू में वो चार यूनिट खरीद सकता था, रिड्यूस प्राइस के बाद वो पाँच यूनिट खरीद सकता है, मतलब एक यूनिट ज़्यादा, ठीक है। लेकिन एक्चुअल में ये एक यूनिट किसके बराबर दिया गया है, चार किलोग्राम के, चार किलोग्राम नमक के। तो यहाँ पे एक यूनिट खरीद सकता है ना, सॉरी एक यूनिट किसके इक्वल दी गई है, फोर के जी के। अब उसने पूछा है तो नमक की घटी हुई प्रति किलोग्राम ज्ञात, किलोग्राम कीमत ज्ञात करें, ठीक है ना। कौन सी है, घटी हुई, तो घटी हुई क्वांटिटी कितनी है, पाँच यूनिट। एक यूनिट चार किलोग्राम के बराबर है, तो पाँच यूनिट कितनी होगी, पाँच गुना चार कितना हो गया, बीस के जी, ठीक है। तो बीस के जी नमक वो कितने में खरीदता है, ये दिया हुआ है सौ रुपये में, ठीक है। तो बीस के जी नमक खरीदता है सौ रुपये में। तो उसने पूछा है एक के जी का क्या मूल्य होगा, तो सौ बटे बीस यानी पाँच रुपये। तो जो नमक की घटी हुई कीमत प्रति किलोग्राम ज्ञात कीजिए, तो घटी हुई कीमत प्रति किलोग्राम कितना हो गया, पाँच रुपये। तो ऑप्शन जो बी है वो सही आंसर है। काफी।